दोस्तों ENGLAND VS AUSTRALIA 3RD ODI match और इस वीडियो में बात करेंगे इस मैच की best dream11 team combination के बारे में। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की क्या परफेक्ट टीम कॉम्बिनेशन होगी उसके बारे में डिस्कस करेंगे। देखो कैप्टन किस प्लेयर को बनाओगे, ट्रेविस हेड, मार्नस लबुशाने। इसके बाद अगर आप देखोगे इंग्लैंड के तरफ से जो अभी रिसेंटली अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं जिमी स्मिथ, या आप, अ, फिल साल्ट को ट्राई कर सकते हो, या बेन डकट इस मैच के कैप्टन के चॉइस होंगे। कैप्टन और वाइस कैप्टन के सबसे बेस्ट पिक इस मैच के लिए कौन से प्लेयर होंगे उस पर डिस्कस करेंगे। बात करेंगे इस मैच के ट्रम्प प्लेयर के बारे में, क्या वो ब्रेंडन ग्रेज हो सकते हैं फिर से, या अगर आप देखोगे ऑस्ट्रेलिया की तरफ से एरोन हार्डी, या आपको ट्रम्प पिक इस मैच में हो सकते हैं फिर से एलेक्स कैरी। तो ट्रम्प प्लेयर पे फोकस रहेगा मेरा, क्योंकि अगर ग्रैंड लीग में आप अच्छी रैंक लाना चाहते हो ना तो ट्रम्प प्लेयर को सिलेक्ट करना आपको आना चाहिए और पहचानना आना चाहिए ट्रम्प प्लेयर कौन से हो सकते हैं, उस पर भी डिस्कस कर लेंगे। इस मैच के बारे में सारी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में आपको मिलेगी। तो आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है, कंप्लीट वीडियो जरूर देख लेना अगर इस मैच में ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक लाना चाहते हो और स्मॉल लीग में अच्छी विनिंग करना चाहते हो। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है एक बार फिर से वीडियो को लाइक करने का और चैनल को सब्सक्राइब करने का। 5 से 7 दिन बचे हैं women T twenty world cup start होने में और आपके भाई का टारगेट है वुमेन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आप सबको ग्रैंड लीग विन कराना और स्मॉल लीग में बेहतर प्रॉफिट कराना। तो सब्सक्राइब करके इस चैनल को रखोगे तभी तो आपको हर एक मैच की बेस्ट एनालिसिस की वीडियो मिल पाएगी। तो सब्सक्राइब कर लो, फ्री है यार, थोड़ा सा टाइम लगेगा। और लाइक आप लोग नहीं करते हो, लाइक करते हो तो यार मुझे खुशी मिलती है, आप लोग मेरे वीडियो को सपोर्ट कर रहे हो। इस मैच की जो फाइनल स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम है आफ्टर टॉस Telegram चैनल पर मिलेगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वीडियो देखने के बाद क्लिक करके ज्वाइन कर लेना और कमेंट करके आप मुझे बता सकते हो मेरी प्रिडिक्शन की वीडियो कैसी लगती है। और ये वीडियो अगर आप Facebook पर, पर देख रहे हो तो फॉलो जरूर करना, अपने दोस्तों को जरूर शेयर कर देना। दोस्तों बात कर लेते हैं वेन्यू और पिच रिपोर्ट के बारे में। चेस्टरली स्ट्रीट में ये मैच खेला जाएगा। वेन्यू स्टैट्स की बात कर लेते हैं तो हाई स्कोरिंग इस वेन्यू पर मैच नहीं होते हैं। एवरेज स्कोर 247 है, हाईएस्ट 338 है, लोएस्ट आपको 99। पिछले कुछ मैचों में पेसर्स को 81 विकेट, स्पिनर को 60 विकेट मिला है। तो पेसर्स और स्पिनर दोनों गेम में होते हैं, लेकिन मैक्सिमम यहां पर विकेट पेसर्स निकालते हुए नजर आएंगे। पिछले जो कुछ मैचेज है, 19 यहां पर ओडीआई मैचेस खेले गए हैं, 8 बार टीम पहले बैटिंग करते हुए और 11 बार टीम चेस करते हुए विन किए हैं। तो चेस करना थोड़ा सा इजी हो जाता है, फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करना थोड़ा सा ट्रबल रहता है, स्पिनर और फास्टर दोनों को फर्स्ट इनिंग में ज्यादा यहाँ पर मदद मिलता है। तो बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया की तरफ से प्रोबेबल प्लेइंग 11 क्या हो सकती है इस मैच के लिए। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे ओपन आएंगे मैथ्यू शॉर्ट्स के साथ ट्रेविस हेड, इसके बाद Marsh, Steven Smith, Marnus Labuschagne, Alex Carey, Maxwell, Mitchell Starc, Aaron Hardie, Adam Zampa और जॉश हेजलवुड। अगर हम बात करें स्टार्टिंग ओवर, हार्डी, स्टार्क और हेजलवुड करेंगे। डेथ में हेजलवुड, हार्डी और स्टार्क करेंगे। जंपा मिडिल ओवर में आपको बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। हो सकता है यहाँ पर स्पिनर को मदद ठीक ठाक मिलता है, तो यहाँ पर आपको फिर से मार्नस लबुशाने और ट्रेविस हेड भी आपको बॉलिंग करते हुए दिखे, ग्लेन मैक्सवेल भी बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। तो ऑस्ट्रेलिया की टीम के पास ना काफी सारे बॉलिंग के ऑप्शंस हैं और मैक्सिमम आपको करते हुए इस मैच में नजर आएंगे। ठीक है, बात कर लेते हैं दोस्तों प्रोबल इलेवन विद स्टैट्स, दोनों प्लेयर को देख लो। ट्रेविस हेड आपके लिए फिक्स पिक होने वाले हैं, बैटिंग जबरदस्त करते हैं, हेड टू हेड रिकॉर्ड सारा कुछ सही है। ट्रेविस हेड आपके लिए फिक्स पिक है, चाहे ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बैटिंग करे या बाद में बैटिंग करे, फ्लॉप होने का कोई सवाल ही नहीं है। ट्रेविस हेड को आराम से अपनी टीम में पिक करना। मैथ्यू शॉर्ट्स की बात करते हैं तो ट्रंप प्लेयर हो सकते हैं, काफी तगड़े प्लेयर है, जबरदस्त बैटिंग और बॉलिंग भी ये करते हुए नजर आते हैं। और ये पिच ऐसी है जहां पर इनको बॉलिंग करने का भी मौका मिलेगा। देखो टी ट्वेंटी क्रिकेट है नहीं कि सिर्फ चार ओवर एक बॉलर को मिलता है, एक बॉलर दस ओवर तक कर सकता है, तो और सारे बॉलर हैं मिल बांट के आराम से सारे ओवर करेंगे, यहाँ पर ये ध्यान में आपको रखना है। तो मैथ्यू शॉर्ट्स आपके लिए ट्रम्प पिक हो सकते हैं, आराम से इसको पिक कर सकते हो, लेकिन स्मॉल लीग में सजेस्ट करूंगा ड्रॉप करके चलोगे तो सही रहेगा। आप अगर ट्रम्प प्लेयर अपनी टीम में रखना चाहते हो तो मैथ्यू शॉर्ट्स को पिक कर सकते हो। बात करते हैं नेक्स्ट प्लेयर मिचेल मार्श, पिछले मैच में काफी अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए दिखे थे, साठ रन की एक बेहतरीन पारी खेली थी, वन डाउन बल्लेबाजी करने आते हैं, स्मॉल लीग के लिए फिक्स पिक होने वाले हैं। आपके पास दो ऑप्शन है स्मॉल लीग में पिक करने के लिए, या तो मिचेल मार्श या तो स्टीवन स्मिथ, दोनों में से किसी एक को पिक कर सकते हो। वैसे अगर आप चाहते हो थोड़ा सा ट्रम्प प्लेयर पिक करना तो स्टीव स्मिथ आपके लिए बेस्ट पिक होंगे। मिचेल मार्श को मैक्सिमम लोग लेके आएंगे, लेकिन स्मिथ को बहुत सारे लोग ड्रॉप करेंगे क्योंकि पिछले दो में से देखोगे तो फ्लॉप रहे हैं और इनका हेड टू हेड में अच्छा परफॉर्मेंस है, वेन्यू पर खेलने का एक्सपीरियंस नहीं है, बयालीस का एवरेज है आपको हेड टू हेड में, तो स्टीव स्मिथ आपके लिए ट्रम्प पिक हो सकते हैं। आ, किस कंडीशन में स्टीव स्मिथ को पिक करोगे? जब ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बैटिंग करेगी तो ज्यादा अच्छा ऑप्शन आपके लिए स्टीव स्मिथ का रहने वाला है मिचेल मार्श के मुकाबले। बात कर लेते हैं next player Marnus Labuschagne, fix pick है, आंख बंद करके पिक करना। इंग्लैंड के अगेंस्ट में हमेशा अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं और यहां पर आपको बॉलिंग करते हुए भी नजर आ सकते हैं। आपको याद होगा जो पहला मैच खेला गया था सतहत्तर रन भी बनाए थे और तीन विकेट भी निकाले थे, तो जबरदस्त बल्लेबाजी और जबरदस्त बॉलिंग करते हुए इस मैच में भी नजर आ सकते हैं। एलेक्स कैरी की बात करें, सजेस्ट करूंगा ग्रैंड लीग में ट्राई करना, पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया था, लेकिन इनकी बैटिंग ऑर्डर जो है ना काफी नीचे है और ऐसा नहीं कि कंसिस्टेंसी के साथ परफॉर्मेंस करते हैं ओडीआई में। हाँ, टी ट्वेंटी क्रिकेट रहा तो बैटिंग ऑर्डर भी इसका ऊपर होता और अच्छा परफॉर्मेंस करते। ओवरऑल देखोगे तो हेड टू हेड में सही रिकॉर्ड है। अगर आज सेफ पिक लेना चाहते हो तो आपको विकेट कीपर सेक्शन में बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, फिल साल्ट का मिलेगा, एलेक्स कैरी का मिलेगा, इसके बाद जिमी स्मिथ का मिलेगा, तो तीनों में से किसी एक को पिक कर सकते हो। कौन आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक होंगे वो आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए एलेक्स कैरी के बारे में दोस्तों बात करते हैं ग्लेन मैक्सवेल के बारे में, द बिग मैन के बारे में। ये प्लेयर ना आपको एक तरफा अपने दम पर मैच को जिता सकता है ऑस्ट्रेलिया को और आपको भी फैंटेसी में अच्छा पॉइंट दे सकता है। इस मैच के ट्रम्प प्लेयर होने वाले हैं, सिलेक्शन परसेंट इसका कम रहेगा, मैं पहले बता देता हूं, और इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। पिछले मैच में स्टार्टिंग अच्छी की थी, सिक्स से स्टार्ट किया था और विकेट भी दो निकाले थे, तो बॉलिंग यहां पर भी ये करेंगे तो अच्छे परफॉर्मर आपके लिए हो सकते हैं ग्लेन मैक्सवेल, तो आराम से अपने टीम में जरूर पिक करना। मैक्सवेल आपके लिए फिक्स पिक होने वाले हैं। नेक्स्ट प्लेयर मिचेल स्टार्क, पहले बॉलिंग आए या बाद में बॉलिंग आए, आपके लिए फिक्स पिक होने वाले। रिसेंट फॉर्म देख लो यार, तीन मैच में नौ विकेट है, ग्यारह मैच में तीस विकेट है, तो इनका परफॉर्मेंस देख रहे हो भाई। और पहले इनिंग में जब बॉलिंग आती है तो बेहतर परफॉर्मेंस करते हैं, पचास मैच में एक सौ नौ और सेकंड इनिंग में भी सेम कंडीशन है। तो मिचेल स्टार्क आपके लिए कैप्टन के भी चॉइस हो सकते हैं अगर आप मिनी जीएल की टीम बना रहे हो या ग्रैंड लीग की भी अगर टीम बना रहे हो और ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो कैप्टन ट्राई कर सकते हो मिचेल स्टार्क को। दोनों फिक्स पिक होने वाले हैं। नेक्स्ट प्लेयर एरोन हार्डी की बात करें तो ट्रंप प्लेयर हो सकते हैं, सिलेक्शन परसेंट कम रहेगा और ये प्लेयर काफी जबरदस्त बॉलिंग करते हैं और बैटिंग भी जबरदस्त कर लेते हैं। देखो आप बिग बैश लीग में ये तो वन डाउन या सेकंड डाउन बैटिंग करने आते हैं, यहाँ पर भले ही आपको बैटिंग इनका नीचे दिख रहा हो लेकिन जबरदस्त बैट्समैन है। तो ट्रम्प प्लेयर अपनी टीम में पिक करना। मैं तो स्मॉल लीग में एरोन हार्डी के साथ जाने वाला हूं और ऑस्ट्रेलिया की फेवर में टीम बनाऊंगा। इंग्लैंड इस मैच में हारेगी, ठीक है, हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि इंग्लैंड इस मैच में हारेगी और ऑस्ट्रेलिया एक तरफा विन करने वाली है। एडम जंपा के बारे में बात कर लेते हैं, रिसेंट फॉर्म अच्छा है, हेड टू हेड में चौदह में तीस है, फिक्स पिक आपके लिए बन जाते हैं, आराम से पिक कर लेना। बात कर लेते हैं जॉस हेजलवुड, ठीक ठाक परफॉर्मर है, हेड टू हेड में ग्यारह में अठारह विकेट है और रिसेंट फॉर्म देखोगे सात विकेट है पिछले तीन मैच में। जॉस हेजलवुड का कब आपको इंपॉर्टेंस होगा, जब आपको ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बॉलिंग करेगी, अगर सेकंड इनिंग में ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग आई तो आप ड्रॉप करके जा सकते हो। दोस्तों बेंच पे कुछ प्लेयर है खेलने के, मुझे नहीं लगता किसी को चांस मिलेंगे यहाँ पर, अगर कोई खेलता है तो आप इनके स्टैट्स रिकॉर्ड्स देख सकते हो। बात कर लेते हैं इंग्लैंड के प्रोबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। देखो ओपन आएंगे डकट के साथ Phil Salt, Will Jacks, Harry Brook, Liam Livingstone, Jimmy Smith, Bethell, इसके बाद Brandon Craig, Adil Rashid, Ollie Stone और मैथ्यू पॉट्स। तो यहाँ पर आप जब इंग्लैंड की प्रोबल प्लेइंग इलेवन देख रहे होगे तो आपको लग रहा होगा यार बहुत वीक लग रही है। ऑस्ट्रेलिया की जो आप टीम देखो एकदम बिल्कुल इनकी परफेक्ट टीम है। वहीं पर अगर आप इंग्लैंड की टीम देखो, बेने डकट आपको बिल्कुल नए प्लेयर है, Will Jacks का भी उतना ज्यादा एक्सपीरियंस ओडीआई में है नहीं, फिल साल्ट एक अच्छे प्लेयर है, इनका भी ओडीआई में उतना बड़ा नाम है, भले टी ट्वेंटी में अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। एक प्लेयर है जो क्लासिकल बल्लेबाज है, हैरी ब्रुक अच्छा परफॉर्मर हो सकते हैं, लिविंगस्टोन के पास एक्सपीरियंस है, जिमी स्मिथ ने पिछले दो मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो ये बेस्ट पिक आपके लिए हो सकते हैं। बेथल, इनका भी अच्छा परफॉर्मेंस है। देखो ये जेक, जेकब बेथल ना इंपॉर्टेंस प्लेयर हो सकते हैं इस मैच के लिए, इनका जो परफॉर्मेंस है डोमेस्टिक लेवल पर काफी हाई है। तो ये कुछ प्रोबल प्लेइंग इलेवन है। बात कर लेते हैं ओपनिंग बॉलिंग, स्टोन, पॉट्स और क्रेज करेंगे, क्रेज, पॉट्स और स्टोन करेंगे डेथ में। मिडिल ओवर में आदिल रशीद, लिविंगस्टोन वगैरह आपको बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। बात कर लेते हैं दोस्तों ओपनर के बारे में। डकट आपके लिए फिक्स पिक होने वाले हैं, Hit and miss type player दोनों हैं। और डकट के बारे में बात कर लेते हैं, बत्तीस और पंचानवे बेहतरीन पारी खेली थी पहले मैच में भी और दूसरी दूसरे मैच में भी ठीक ठाक खेल रहे थे, लेकिन आउट हो गए थे। हेड टू हेड में दो मैच में एक सौ सत्ताईस रन है, तिरसठ के एवरेज से रन है, वेन्यू पर खेला नहीं है। बेन डकट इस मैच के लिए हीरो हो सकते हैं, चाहे पहले इंग्लैंड की टीम बैटिंग करे या सेकंड इनिंग में बैटिंग करे, जबरदस्त प्लेयर है। फिल साल्ट पे मुझे डाउट है, फिर अभी रिसेंटली परफॉर्मेंस देखो, इनके ओडीआई के परफॉर्मेंस है बारह सत्रह चार इक्कीस, तो पिछले चार मैच में फ्लॉप ही रहे, ठीक है। और फिल साल्ट इस मैच में भी फ्लॉप करेंगे। किस कंडीशन में ज्यादा चांसेस है फ्लॉप करने के, जब आपको इंग्लैंड की टीम पहले बैटिंग करेगी तो हंड्रेड परसेंट रखो कि फ्लॉप करेंगे। तो मैं फिल साल्ट को अपनी टीम में नहीं रखने वाला हूं, सिलेक्शन परसेंट भले ही हाई हो लेकिन इनको ड्रॉप करूंगा। बेन डकट आपके लिए फिक्स पिक होंगे इंग्लैंड की तरफ से। दोस्तों बात कर लेते हैं नेक्स्ट प्लेयर Will Jacks के बारे में।
टी ट्वेंटी के स्टार प्लेयर है, लेकिन ओडीआई में उतना ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, तो मैं सजेस्ट करूंगा विल जैक्स को इस मैच में आप ड्रॉप करके ही चलो तो सही रहेगा, क्योंकि उतना एक्सपीरियंस नहीं है ओडीआई मैच खेलने का। सिर्फ टी ट्वेंटी में अच्छी बैटिंग करते हैं और एक एडवांटेज आपको मिल सकता है अगर ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो तो टीम में पिक कर सकते हो। भले ही पहले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया था, बासठ रन बनाए थे, लेकिन बॉलिंग नहीं मिला था। अगर बॉलिंग करते हैं तो हो सकता है ये विकेट निकाल सकते हैं, तो एक एडवांटेज है एज ए ट्रम्प पिक अपनी टीम में पिक करना। हैरी ब्रुक अच्छे प्लेयर है और टीम इंग्लैंड के कैप्टन भी है। अभी रिसेंट फॉर्म पिछले दो मैच में फ्लॉप ही है। हैरी ब्रुक को आप किस कंडीशन में पिक करोगे? जब इंग्लैंड की टीम पहले बैटिंग करेगी तो ट्राई कर सकते हो as a trump pick, selection percent कम रहेगा, लेकिन मैं स्मॉल लीग में सजेस्ट करूंगा ड्रॉप करके चलना। आप चाहो तो ग्रैंड लीग में जरूर पिक करना, स्मॉल लीग में ड्रॉप करोगे तो सही रहेगा। बात करते हैं लियाम लिविंगस्टोन और जिमी स्मिथ, दोनों आपके लिए बेस्ट पिक हो जाएंगे, दोनों को आप पिक कर सकते हो। विकेट कीपर सेक्शन में जैसा कि मैंने बताया एलेक्स कैरी, इसके बाद आपको फिल साल्ट और जेमी स्मिथ नजर आएंगे। जेमी स्मिथ का जो परफॉर्मेंस है रिसेंट अगर आप देख लो तो हंड्रेड हो या उससे पहले टी ट्वेंटी ब्लास्ट हो या डोमेस्टिक ओडीआई हो, वहां पर हर एक मैच में अच्छा परफॉर्मेंस है। तो जिमी स्मिथ आपके लिए एक यूनिक पिक भी हो जाएंगे, सिलेक्शन परसेंट भी कम है, ट्रम्प पिक भी हो जाएंगे। और मुझे क्या लगता है इनकी बैटिंग थोड़ी नीचे है तो इनकी बैटिंग आएगी ही आएगी और ये अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। रिसेंट फॉर्म देखोगे उनचास और तेईस है, छत्तीस का आपको हेड टू हेड में रिकॉर्ड है। लियाम लिविंगस्टोन बड़े नाम बड़े प्लेयर, टीम में रखना जरूरी है, बॉलिंग भी जबरदस्त करते हैं और बैटिंग भी जबरदस्त करते हैं। अभी जो रिसेंटली टी ट्वेंटी सीरीज खत्म हुआ है वहां पर ये स्टार परफॉर्मर रहे थे, हर एक मैच में अच्छी बैटिंग और अच्छी बॉलिंग करी थी इन्होंने। लिविंगस्टोन और जिमी स्मिथ आपके लिए फिक्स पिक है। बात करते हैं next player Jacob Bethell, back to back अच्छा परफॉर्मेंस है, पच्चीस दो, पैंतीस एक, छह दो और तेरह एक। बैटिंग और बॉलिंग दोनों अच्छा करते हैं ये, और डोमेस्टिक लेवल पर इनका काफी अच्छा रिकॉर्ड है बैटिंग से ज्यादा बॉलिंग से। तो डोमेस्टिक इनके ओडीआई हैं या टी ट्वेंटी ब्लास्ट है या द हंड्रेड है, तो बैटिंग बॉलिंग दोनों जबरदस्त करते हैं। बेथल आपके लिए फिक्स पिक होंगे, सिलेक्शन परसेंट थोड़ा कम रहने वाला है, ट्रम्प पिक भी हो जाएंगे, बहुत सारे लोग इनको ड्रॉप करके जाएंगे, लेकिन अपने टीम में आप जरूर पिक करना। जेकब बेथल आपके लिए फिक्स पिक है। आदिल रशीद की बात करें तो रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, मैं सजेस्ट करूंगा ग्रैंड लीग में पिक करना, स्मॉल लीग में ड्रॉप करना। ब्रेंडन क्रेज अच्छे पिक हो सकते हैं आपके लिए, किस कंडीशन में, जब पहले बॉलिंग करेगी आपको इंग्लैंड की टीम। रीजन क्या है मैं बताता हूं। ब्रेंडन क्रेज जो है आपको बैटिंग भी जबरदस्त कर लेते हैं, इनके पास बैटिंग करने की काफी ज्यादा अच्छी एबिलिटी है और अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं। तो मैं सजेस्ट करूंगा अगर पहले इंग्लैंड की टीम बॉलिंग करती है तो पिक करने का रिस्क ले सकते हो। बाकी मुझे नहीं लगता इंग्लैंड की कोई ज्यादा बॉलर जो है कोई ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करने वाले, क्योंकि अगर आप ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग लाइनअप देखो, ट्रेविस हेड है, मार्श है, स्मिथ है, लबुशेन है, एलेक्स कैरी, यानी कि भरा पड़ा है, ग्लेन मैक्सवेल है, एरोन हार्डी है, तो बल्लेबाज की कमी नहीं है ऑस्ट्रेलिया के पास और तगड़े बल्लेबाज है। तो और इन सब के पास ना एक्सपीरियंस की काफी कमी है। अभी रिसेंटली अगर आप देखोगे तो इन्होंने डोमेस्टिक लेवल पर भले ही बहुत सारे ओडीआई खेले हो, लेकिन ज्यादा अगर आप देखोगे इंटरनेशनल लेवल पर जो लीग होती है वहां पर ये ज्यादा दिखे हैं डोमेस्टिक लीग में। जैसे आप देखोगे बिग बैश में, इसके बाद टी ट्वेंटी ब्लास्ट तो हंड्रेड में ये लोग परफॉर्मेंस करते हैं। एक्सपीरियंस नहीं है तो मुझे नहीं लगता कोई खासा प्रभावित करेंगे। बात कर लेते हैं मैथ्यू पॉट्स, ग्रैंड लीग में पिक करना, बाकी ओली स्टोन को भी ग्रैंड लीग में ही पिक करना सही रहेगा। बाद बाकी ब्रेंडन क्रेज एक अच्छे पिक हो सकते हैं इस मैच के लिए। कंडीशन मैंने बता दिया, इंग्लैंड अगर पहले बॉलिंग करेंगे। दोस्तों अब बात करेंगे इस मैच की best small league team combination के बारे में, और उसी टीम में आप एक दो तीन प्लेयर को चेंज करके ग्रैंड लीग में भी अच्छी रैंक ला सकते हो। तो वीडियो को कंप्लीट देखते रहना। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार किस चीज का वेट करो, जल्दी से लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। चलते हैं DREAM11 पर, जहां पर इस मैच की बनाएंगे बेस्ट स्मॉल लीग की टीम कॉम्बिनेशन। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस मैच की best small league team combination के बारे में। क्या हो सकती है इस मैच की बेस्ट स्मॉल लीग की टीम, तो ध्यान से देखना। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं विकेट कीपर सेक्शन से। जिमी स्मिथ को पिक किया, आपके पास ऑप्शन कौन कौन से प्लेयर है? एक तो आपको एलेक्स कैरी ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, दूसरे आपको फिल साल्ट। दोनों में से अगर आप सबसे सेफ जाना चाहते हो, अगर आप दुनिया जिस तरह से टीम बना रही है उस तरह से टीम बनाना चाहते हो, तो आपके पास ऑप्शन है फिल साल्ट को पिक करने का, आराम से पिक कर सकते हो, या थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हो तो एलेक्स कैरी को भी पिक कर सकते हो। लेकिन मेरे हिसाब से इस मैच में जो है दोनों का कोई ज्यादा बड़ा रोल नहीं रहेगा। जेमी स्मिथ आपके लिए बेस्ट पिक होंगे, आराम से मैंने पिक कर लिया। अगर आप चाहो तो फिल साल्ट, एलेक्स कैरी में से किसी एक को पिक कर सकते हो। बात करते हैं बैटिंग से। मिचेल मार्श, ट्रेविस हेड को कैप्टन दिया है, बेन डकट और मार्नस लाबुशेन को वाइस कैप्टन दिया है। ये जो चारों बल्लेबाज है ना, आपके लिए फिक्स पिक है। यहाँ पर आप एक रिप्लेसमेंट कर सकते हो, मार्श को ड्रॉप करके स्टीव स्मिथ को पिक कर सकते हो, और कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगाना यहाँ पर, ठीक है। अगर पहले बैटिंग करती है आपको ऑस्ट्रेलिया की टीम, तो कोशिश करना मार्श को रिप्लेस करके स्टीव स्मिथ को पिक कर लेना। अगर सेकंड इनिंग में बैटिंग करती है ऑस्ट्रेलिया की टीम, तो मार्श को ही रहने देना, स्टीव स्मिथ को ड्रॉप कर देना, ठीक है। ऑलराउंडर देख लेते हैं, मैक्सवेल आपके लिए फिक्स है, लिविंगस्टोन फिक्स है, Aaron Hardie as a trump pick मैंने अपनी टीम में रखा है, और जैकब बेथल ये भी ट्रम्प पिक होंगे, सिलेक्शन परसेंटेज का कम है, इसको आप जरूर पिक करके रहना, ठीक है। बॉलिंग की बात कर लेते हैं, मिचेल स्टार्क और एडम जंपा। यहाँ पर आपको कोई भी आपको इंग्लैंड के बॉलर नहीं दिखेंगे। अगर आप चाहते हो इंग्लैंड के भी एक बॉलर को रखना, तो ऑप्शन है रिप्लेसमेंट का, हार्डी को ड्रॉप कर सकते हो या बेथल को ड्रॉप करके आप ब्रेंडन क्रेज को पिक कर सकते हो, और कोई ज्यादा ऑप्शन मुझे नजर नहीं आ रहा है। तो ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है, इसी टीम से आप four member three member head to head में कंटेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाना चाहते हो तो इसी टीम में एक दो प्लेयर को रिप्लेस करके या कैप्टन वाइस कैप्टन रिप्लेस करके ग्रैंड लीग की बेहतर टीम बन, आ, बना सकते हो। जैसे कि अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बॉलिंग करेगी तो स्टार्क को कैप्टन दे सकते हो, यहाँ पर एक ऑस्ट्रेलिया के और बॉलर को पिक कर सकते हो जो कि है आपको जॉश हेजलवुड, इंपॉर्टेंट पिक हो जाएंगे अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बॉलिंग करेगी। उस कंडीशन में आप टॉप ऑर्डर के किसी प्लेयर पर रिस्क ले सकते हो, किसी टीम में आप बेन डकट को भी ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बॉलिंग करती है और ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो, उनके जगह पर आप हेजलवुड को पिक कर सकते हो। इस तरह से आप वेरियस चेंज करोगे खुद से, स्टेट्स वगैरह बता दिया, सारे प्लेयर के बारे में मैंने समझा दिया है कौन सा प्लेयर किस कंडीशन में कैसा परफॉर्मेंस करता है। तो यार इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो जल्दी से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। फाइनल टीम Telegram पर टॉस के बाद मिल जाएगी, स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की कोई अपडेट होगा तो वो भी मैं दे दूंगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट मैच एनालिसिस में, बेस्ट ऑफ लक।